Ready start. राजनीति के अपराधीकरण को लेकर लंबे समय से चिंता जताई जा रही है और इस फिक्र को सार्वजनिक करने में देश की लगभग सभी पार्टियां आगे रहना चाहती है। लेकिन क्या व्यवहार में यही राजनीतिक दल इस बात के लिए सचेतन प्रयास करते हैं कि आपराधिक तत्वों का राजनीति में और खासतौर पर विधायिका में प्रवेश न हो? इसके उलट पिछले कई दशक इस बात के गवाह रहे हैं कि राजनीति में अपराधियों के बढ़ते दबदबे को एक गंभीर समस्या बताए जाने के बावजूद लगातार वैसे लोग जनप्रतिनिधि के तौर पर संसद और विधानसभाओं में अपनी जगह बनाते रहे हैं, जिनका अतीत आपराधिक घटनाओं में संलिप्त होने का रहा है। सांसदों और विधायकों के खिलाफ मामलों के शीघ्र निपटारे और विशेष अदालतों के गठन के मामले में अदालत की सहायता के लिए नियुक्त न्याय मित्र ने बीते हफ्ते उच्चतम न्यायालय को बताया कि सांसदों और विधायकों के खिलाफ लंबित मामलों की संख्या दो साल में चार हज़ार एक सौ बाईस से बढ़कर चार हज़ार नौ सौ चौरासी हो गई है। इनमें एक हज़ार आठ सौ निन्यानवे मामले पाँच वर्ष से ज़्यादा पुराने हैं। रिपोर्ट के मुताबिक दिसंबर दो हज़ार अठारह तक कुल लंबित मामले इकतालीस सौ दस थे और अक्टूबर दो हज़ार बीस में अड़तालीस सौ उनसठ थे। इससे साफ पता चलता है कि इस प्रवृत्ति की रोकथाम के दावों के बरक्स आपराधिक पृष्ठभूमि वाले काफ़ी लोग अब भी संसद और विधानसभाओं की सीटों पर कब्जा कर रहे हैं। आखिर क्या वजह है कि एक ओर सभी पार्टियां अपने प्रतिपक्षियों को इस बात के लिए कटघरे में खड़ा करती हैं कि उन्होंने आपराधिक अतीत या छवि वाले लोगों को टिकट देकर समस्या को जटिल बनाया है, जबकि अक्सर मौका मिलने पर ऐसा करने में वे खुद भी पीछे नहीं रहती है। यह बेवजह नहीं है कि आज संसद और विधानसभाओं में ऐसे लोग जनता के नुमाइंदे बनकर बैठे हैं, जिनके अपराधों से आम लोग कभी परेशान रहे होते हैं। हर अपराध के खिलाफ बढ़-चढ़ कर बोलने और अपराधियों पर लगाम लगाने का दावा करने वाली पार्टियां आखिर किन वजहों से ऐसा कर पाती हैं? क्या इसके पीछे एक बड़ा कारण यह नहीं है कि उन्हें न केवल आपराधिक छवि वाले लोगों से पार्टी का कोष मजबूत करने में मदद मिलती है, बल्कि उनके इलाके में भय पर आधारित समर्थन भी हासिल होता है। इसका एक मतलब यह भी हो सकता है कि राजनीतिक दल अपराधियों के प्रभाव वाले इलाकों में जनता के बीच अपने सिद्धांतों, विचारों के जरिए लोगों के बीच अपने लिए समर्थन हासिल करने में नाकाम होते हैं और इसलिए उन्हें वोट हासिल करने का यह आसान रास्ता दिखाई देता है। सवाल है कि देश की नियति तय करने वाली राजनीतिक पार्टियों के ऐसे रुख की वजह से राजनीति के अपराधीकरण का जो खमियाजा आम जनता को उठाना पड़ता है, समूचे शासन का स्वरूप प्रभावित होता है, उसकी जिम्मेदारी किस पर आती है? मसले की जटिलता का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है कि सार्वजनिक रूप से चिंता जताए जाने के साथ-साथ सांसदों, विधायकों के खिलाफ मामलों के निपटारे के लिए कुछ राज्यों में विशेष अदालतों के गठन किए जाने और कुछ अन्य राज्यों में संबद्ध क्षेत्राधिकार की अदालतों में सुनवाई के बावजूद दागी नुमाइंदों की तादाद संसद और विधानसभाओं में बढ़ी ही है। एक मुश्किल यह भी है कि ऐसे मामलों की सुनवाई करने वाली अदालतों के पास कई स्तरों पर कुछ बुनियादी सुविधाओं का अभाव है और इस बारे में अब तक केंद्र सरकार की ओर कोई ठोस पहल नहीं हुई है। यूक्रेन का संकट गहराता जा रहा है। खबरें आ रही हैं कि रूस कभी भी यूक्रेन पर धावा बोल देगा।
रूसी सैनिकों ने हमले के लिए जैसी मोर्चाबंदी कर ली है, उससे यह आशंका और गहरा गई है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जैक सुलिवन ने भी खुफिया सूचनाओं के हवाले से चेतावनी दी है कि रूस कभी भी यूक्रेन पर हमला कर सकता है। इसके लिए उसने सत्तर फीसद हथियार और साजो सामान यूक्रेन की सीमा पर जमा कर लिए हैं। वैसे भी यूक्रेन को लेकर रूस और नाटो की सेना जिस तरह से तैयार बैठी हैं, उससे भी सुलिवन की आशंका की पुष्टि होती है। हालात की गंभीरता इसी से पता चलती है कि अमेरिका ने भी यूक्रेन का साथ देने के लिए अपने सैनिक भेज दिए हैं। यूक्रेन संकट को लेकर पिछले कुछ दिनों में रूस और अमेरिका के बीच जैसी धमकियों और चेतावनी भरी बयानबाजी सुनने देखने को मिली है, वह गंभीर खतरे की ओर इशारा कर रही है। हालांकि युद्ध को टालने के लिए फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों मास्को में हैं। फ्रांस, जर्मनी जैसे यूरोपीय देश समझ रहे हैं कि अगर युद्ध शुरू हो गया तो इसके कितने भयावह परिणाम निकलेंगे। पर रूस और अमेरिका की हठधर्मिता संकट को बढ़ा रही है। अब से पहले ऐसा नहीं देखा गया था जब यूक्रेन को लेकर रूस ने इस तरह के आक्रामक तेवर दिखाए हों और नाटो व अमेरिका भी मैदान में आ गया हो। पर अब यह क्षेत्र दुनिया के लिए नए खतरे का अखाड़ा बन गया है। हालत यह है कि रूस यूक्रेन की सीमा पर सैन्य जमावड़ा बढ़ाकर उस पर रूस में शामिल होने का दबाव बना रहा है। इसी सैन्य रणनीति के तहत उसने बेलारूस की सीमा के पास एस चार सौ मिसाइलें तैनात कर दी हैं। यहाँ बड़ी संख्या में रूसी सैनिक तैनात हैं। जाहिर है यह बेहद खतरनाक स्थिति बन गई है। इससे ज़्यादातर देश डरे हुए हैं।
हर कोई चाह रहा है कि किसी भी सूरत में युद्ध टल जाए। अब हालात तभी सामान्य हो सकते हैं जब सभी संबंधित पक्ष बैठकर बातचीत करें और सैन्य गतिविधियां रोकें, वरना युद्ध छिड़ गया तो लाखों लोग विस्थापन के शिकार हो जाएंगे। इससे गंभीर संकट खड़ा हो जाएगा। दरअसल यूक्रेन नहीं चाहता कि हजारों मील दूर स्थित अमेरिका इस विवाद में कूदे। स्टॉप।